Hello everyone, my name is Nihit and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube Channel आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादे इंपोर्टन है आज हम बात करने वाले हैं रिलाइन्स जियों की आई हुई नई जॉप विकेंसिस के लिए कैसे आपको अप्लाइ करने क्या के रिक्वर्मेंट से है इसबाट जो विकेंसिस है ला हरे को क्वालिफिकेशनवाइज है और हरे के डिपार्टमेंट की तरह से विकेंसिद आएजियों ने आउट कर दी है और फर्स टाइम ऐसा हुआ है सारे चीजों को में आपको डिटियल में समझाऊँगे एक यह हैं कितनी पोस्त के रिए प्लाई कर लेना है फिर मेल के फिर पोस्त के रिए प्लाई करना है ताँकि आपको ड़ेफिनिटि नहीं हें तो छाल संझाने वाली हो तो वीडियो का हर इक पार्ट आपके लिए ओक वीडियो को स्टर्टिंग से एंटक्टकर जरू क्या क्या यहां पे रिक्वार्मेंट्स हैं आपकी इरिजिबिल्टी पोस्ट वाइस क्या मागी गी हैं और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं इसी तरीके से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करके आल पर क्लिक करना ताकि जो इसके बाद चैनल पर वीडियो आ रही है उसका नो आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है विजट करके इंफॉमिशन लेकर आप इन विकैंस के लिए अप्लाइ कर सकते हो हमारी जो ओफिशल वैबसेट है इसको आप सीधा गूगल पर टाइप करें आपको पहली नवर पर साइप मिल जाएगी चलिए ज्यादा टाइम ही बात करेंगे की रिलाइस जो की आई हुए मेगा हाइरिंग के ने आपको कैसी अप्लाइ करना है क्या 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 रिक्वर्मेंट्स है हर चीजleness को या पर डीटेल में कवर करना कि लिए हम सिधा चलते है अपनी कंभूटЕ स्क्रीन पीवहाँ पिचल के आपको डीटेल में सम एक एमाजोन की लेटेस्ट बिलकुल विकैंसी आई है, वो जॉब अपडेट पहली बार एमाजोन की तरव से आया है, इसी के साथ साथ एक गवर्मेंट डिपार्टमेंट का अपडेट है, जो की SBI की सीधी भरती है, वो दोनों वीडियो सा रही है, हमारे सेकींड वहाँ पे चलके सारी चीजों को डिटेल में कवर करते हैं, क्योंकि आप में से हर को यहाँ इलिजिबले अप्लाई कर सकते हैं, आप किसी भी क्वालिफकेशन बैग्राउंड से आप इलिजिबले अप्लाई कर सकते हैं, इसे पहले देखे हम सिधा आचके अपने ऑफिशि पार रिटेश्स के इलावा जो सेंटर्ल गवर्मन की डिपार्टमेंट की है, और आपकी स्टेट वाइस गवर्मन की वाप चेक कर सकते हैं, इसे हम यहाँ पे लिंक पर क्लिक करना लिंक करने हैं, यह सिधा आजेंगी ऑफिशल साइट पे यहाँ इंटरफिर्स थोड़ा चेंज हो चुक है, आपको घबराना नहीं है, मैं आपको सारी चीज़ डिटेल में यहाँ सिंचाऊंगी, यहाँ पर आपना जो इंटरफेस है, वो चेंज कर दिया है, यहाँ पर अगर आप कोई भी अलग जोब देखना जाते हैं, यहाँ पर टाइप करके, लोकेशन वाइस चाहते हैं, तो आपके जो जो विकैंस है 7825 है, उसके बाद जियो स्मार्ट सेल्स ट्रेनी के लिए आप अपलाई करना चाहते है, 7731 है, मैं आपको यहाँ पर सक्सेस्फुली अपलाई करके भी दिखाऊ हुए ठीक है, उसके बाद फ्रीलांसर में सेल्स के लिए 7630 विकैंस कब आएंगी, तो फाइनली 488 विकैंसी उनकी आउट रही है, बिजनेस ऑपरेशन के लिए 165 है, उसके बाद देखिए इंजिनरी एंड टेक्नोलोजी में 157, आईटे सिस्टम में आपके 107 है, एचर की बाद करें उसमें आपके 36 विकैंसी आउट रही है, उपरेशन के ल यहां पर 6 जॉब है, उसके बाद इंफ्रस्ट्रेचर के लिए 6 जॉब है, इंफ्रमिशन सेक्योरिटी के लिए 6 है, पर क्यूर्मेंट एंड कॉंट्रेट के लिए 4 है, नेक्स्ट यहां पर लाप्स में आप जाते हैं कि आपको अलग लड़ी पार्टम के विकैंसी देखन इंफ्रमिशन सेवन थाउजन एट अट वन्टिफाइए जो थर्ड वाली आप देख रहे हैं, अगर आप सीज के लिए इंटरस्ट्रेचर है, तो थर्ड वाली है, अधर वाली के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यहां पर देखिए जो टोटल वेकैंसी है, फॉर्टीन थाउ आपको पहले दो तरीके की विए अपन करके भी दिखा देखिए जैसे सबसे पहले मालो हुमने फ्री राइंसर के लिए अप्लाई करना है, यहां पर हम क्लिक करेंगे, जितनी भी रेटस्ट्रेचर हैं यहां पर देखने को मिल जाएंगी, यहां पर मैं आपको इलिजिबि आपको यूजियर के रेटस्ते हैं मिल इफ सूरिंस के लिए कान साथिय मालो को यहां ऑपन करने को लिए के सके लिए हम ducks फी आपन विकेश दीफ के लिए अपन करके लिए क्यिक लिए आपनी करना है कुसमr के से बिखलब कर सकते हैं बस और और में से फ इस्टों को यहां क्लिक करने ठीक है यहां पर कुस्मेस सर्विसे का एक बहुत अच्छा की रोल होता है बहुत एहम की रोल होता है यहां पर जोईन करने का जह आपको हीुआặ्म हरी घ्मolar जिलर्येशन काव bottom को ऊंड़ल पर्संट जो ईनकी सैना होता है next यहां पर नहीं यहां पर चेक करने है इसमें प्रॉफाइल चेक करने है कॉस्टमर सर्विसें में यहां पर एड़्वाइजर की समय देखने को मिल रही है यहां पर इन्होंने सिधा लिखा वी हुआ है जो भी इनके ठीक है पार्टनर जैया जो इनके इनके इसके लिए देखे सिर्फ आपको basic computer knowledge होने चाहिए थोड़ी बहुत आपको basic English आते जो चलेगा problem solving skills होने चाहिए customer focus skills होने चाहिए मतलब ऐसा नहीं कि customer आपके सामने हैं आपके स्वी और से बातचित करें आपका focus customer पे होना चाहिए टेकर technical orientation होने चाहिए आप उसके बाद attention to detail यहां पर skills आपने यहां पर required ठीक है service mindset होने चाहिए मतलब आप उनको जो भी उनकी query है उसको आप resolve कर रहे हैं उनको service ही आप दे रहे हैं तो आपने mindset होना चाहिए तो इस post के लिए भी 12th graduate होना यहां पर apply कर सकते हैं अब एक post के लिए मैं आपको बता रहे हैं apply कैसे करना है अपने यहां apply नौ पर click करना है last me अभी यह आपको बोलड़ा है email ID लिखे password लिखे आप login कीजिए ठीक है हम email ID password लिखे लोगिन करेंगे यहां पर apply करेंगे जैसे हमने यहां पर email ID password लिखना तो लोगिन हो जाएंगे उसके बाद आपको नेम लिखना है contact number qualification आपके क्या है कब आपने password कहां से password क्या है correspondence address आपका क्या है permanent address क्या है वो सारी चीज़े changes definitely आते हैं तो आपने resume अगर पहली से बना रहा है उसको update नहीं किया है तो आपके लिए तो आपके लिए अच्छा नहीं होगा तो आपके लिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी शॉट्ली से नहीं हो तो आपको यहां पे पहले अच्छे तरीके से अप्डेट करना है उससी जैसे आपने यहां क्लिक है अपने profile आपको बेसिकली यहां बना दिया है जहां पर email एडे लिखना है पासवर्ड आपको यहां पर अपना रखना होगा more info में क्लिक करके आप चेक कर ले ना कौन-कौन से characters आपको यहां use नहीं करने है और password आपको किस तरीके से यहां रखना आप यहां अपने बारे में आपको रिटेस प्रवाइड करने है यहां पर लिखा है ना प्रवाइड पर्सनल इंफरमेशन अपना नेम लिखना है जो आपका अधार कार्ड में मैंशन हो लास्ट नेम लिखेगा चिक है डेट आपको लिखना है location by default यहां इंडिया पर लिखना है नेक्स्ट आपको capture को यहां ढालके confirm पर क्लिक करना है कई बार होता है capture अगर आप डालके तो यह वह वह पिक नहीं करता खुछ ना कुछ आप गलत यहां टाइप कर देते तो आपको यहां रिट्राई पर क्लिक कर देना है जो आपको capture यहां पर समझ आज अप्लाई करने हैं लॉगिन करके अप्लाई करने का जो प्रोसीडर है जो स्टैप है वह पहले ही क्लियर कर दिये थे ठीक है जिसमें आपको बताया उन्हें प्रॉब्लम आपको फेस नहीं करने पड़ेगी जो जो step मैंने आपको बताया है उन्ही step को follow करते हो आपको apply कर लेना होगा कोई problem आपको नहीं आने वाली है जैसे मैंने आपको बताया आप एक से ज्यादा पोस के लिए भी यहाँ पर अलगले department के लिए definitely apply कर सकते हैं उसके बाद बात आती है आपके selection and joining इसमें कैसे होने वाली है तो यहां पर देखिए आप किसी भी पोस के लिए apply कर रहे हैं जैसे आपने apply कर दिया उसके बाद क्योंकि अर्जंट हाई रिंग है अलगले department की जहां पर अर्जंट हाई रिंग है रिजुमे अच्छे तरह की से अप्लोड आपको करना है अब उसके बाद आपकी जो प्रफाइल है वो शॉट लिस्ट होगी जैसे आपने apply कर दिया सेलेक्शन आपकी शॉट लिस्टिंग पहले होगी रिगार्डिक इंटर्व्यू वाकिन भी हो सकते है वर्चल भी हो सकते है वो उनके HR के उपर डिपैंड करते है ठीक है वो आपको बताएंगी ही तब ही आपको कॉल आईगी अगर आपका रिजुमे बहुत ज्यादा अट आपको कब तक यहां पर रिवर्ट आएगा तो जाकर आपको कमेंट जरू से कर लेना और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है किसी भी नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग आप मुझे कमेंट कर सकते हैं हमारी टीम बैठी है डेफिनल्ट आपको रिप्लाई मिलेगा चैनल पर अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए इसके इरावा मैंने आपको पताया दो अलग लग डिपार्टमेंट के नोटिफिकेशन जिसमें एक आचो का पोस्ट ओफिस का लेटेस्ट और एक आचो का अमाजोन का यह दूनरो वीडियो आपको यहां मिल जाते हैं एक दो वहां मिल जाते हैं तो हमारे दोनों चैनल को सबस्क्राइब आप ज़रू रखना है चलिए आज के लिए इतना ही नेक्स्ट आप डिडियो मिलेंगे नई इंफोर्मेशन के साथ थैंक्स और वाचिए